नमस्कार दोस्तों, big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे आईओसीएल शेयर के बारे में, INDIAN OIL CORPORATION के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और जो है आपको इस शेयर में आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर करके देंगे। शेयर के फंडामेंटल्स का इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करें, ए टू जेड हम आपको क्लियर करके देंगे। तो गाइज अगर आप इस शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो है एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिएगा स्टॉक का जो है एनालिसिस शुरू करते हैं।
तो गाइस यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे IOCL शेयर के बारे में, शेयर के फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें। तो सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो क्लोजली हेल्ड जो है 73% है और फ्री फ्लोट में 26% है। तो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पे कोई कमी नहीं है गाइस, काफ़ी हेल्दी रेशियो में जो है ओनरशिप बांटी गई है। कोई भी रेड फ्लैग आपको जो है ओनरशिप में देखने को नहीं मिलेगा। वैल्यूएशन रेशियो के बारे में बात करें तो वैल्यूएशन कंपनी के काफ़ी इस टाइम जो है बढ़िया है, लेकिन पी रेशियो जो है वो काफ़ी अंडर वैल्यूड जोन में है, जिसे साफ पता लगता है कि स्टॉक प्राइस इस टाइम काफ़ी आपको अंडर वैल्यूड जोन में मिल रहा है। तो यहाँ पे आप जो है एक अच्छे पी रेशियो में जो है स्टॉक प्राइस में जो है पोजीशंस गाइस बना सकते हैं। तो पी रेशियो भी कंपनी का काफ़ी अंडर वैल्यूड जोन में है। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो रेवेन्यू कंपनी का क्वार्टर ऑन बेसिस पे बढ़ा है, नेट इनकम में गिरावट हमें देखने को मिल रही है यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन में। तो इसका सबसे बड़ा मेन कारण था गाइस रशिया यूक्रेन वॉर। जैसे ही रशिया यूक्रेन वॉर हुई थी आपको पता है क्रूड ऑयल के प्राइसेस कैसे स्काई रॉकेट कर चुके थे इंटरनेशनल मार्केट में, जिसकी वजह से जो था हमारे जो ये कंपनियाँ थी आईओसीएल वगैरह, इन्हें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में जो था क्रूड ऑयल सॉरी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव रेट में जो था क्रूड ऑयल इंटरनेशनल मार्केट से खरीदना पड़ रहा था और काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में जो था डोमेस्टिक मार्केट में बेचना पड़ रहा था ताकि इंडिया में इन्फ्लेशन जो है कंट्रोल रहे, जिसकी वजह से इन्हें काफ़ी लॉस झेलने को मिला। और प्रमोटर्स ने भी जो इनके इस सॉरी इसकी वजह से जो ट्रेडर्स थे उन्होंने भी स्टॉक डंप किया, रिटेल इन्वेस्टर ने भी स्टॉक डंप किया और जो इंस्टीट्यूट्स थे थोड़े पूरे उन्होंने भी स्टॉक डंप किया, जिसकी वजह से हमें इसमें एक वीक सेंटीमेंट और एक करेक्शन जो था गाइस देखने को मिला। लेकिन अब जो है क्रूड ऑयल के प्राइसेस नॉर्मल हुए हैं, जो क्या बोलते हैं इसराइल पैलेस्टीन वॉर है उससे जो है क्रूड ऑयल के प्राइसेस फिर से बढ़े, लेकिन उससे उतने नहीं बढ़ेंगे कहीं जब तक ईरान पे कोई हमला नहीं होता और जो ये आपके ओ आई सी कंट्रीज़ हैं ये कोई बड़ा फैसला नहीं लेती, तब तक जो है क्रूड ऑयल के प्राइस मुझे लगता है स्टेबल रहेंगे। तो इसराइल पैलेस्टीन वॉर का इतना इम्पैक्ट क्रूड ऑयल पे नहीं होगा जितना रशिया यूक्रेन का हुआ था। बाकी रेवेन्यू कंपनी का काफ़ी बढ़िया है, ग्रॉस प्रॉफिट काफ़ी जो है गिरा है इस कारण से, लेकिन अब इंप्रूवमेंट हो रही है। एक्सपेंसिव जो है कंपनी के स्टेबल रहे, नेट इनकम में भी गिरावट हुई थी उस कारण, लेकिन अब यहाँ पे भी हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। बाकी कंपनी अच्छी तरह से जो है प्रॉफिटेबिलिटी अपनी इंप्रूव करी है। डिविडेंड कंपनी आपको पता है टाइम टू टाइम बेसिस पर देती है, जिसकी वजह से कंपनी का डेप्ट भी बढ़ा।
फ्री कैश फ्लो भी गिरा, कैश इक्विवेलेंट्स भी गिरे, लेकिन अब जो है कंपनी यहाँ पे भी इंप्रूव कर रही है, तो आने वाले टाइम में यहाँ पे आपको काफ़ी शानदार इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। और ये जो है अपना आपको पता है ग्रीन पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड भी काफ़ी ज़्यादा बिजनेस कर रही है और डिविडेंड भी आपको टाइम टू टाइम बेसिस पे देती है, बोनस शेयर भी कंपनी देती है। तो आप जो अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया स्टॉक है। वॉलेटिलिटी इस शेयर में काफ़ी कम होती है और धीरे धीरे ये आपको जो है पैसा बना के देता है, अच्छा पैसा बना के देता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए, और डिविडेंड और बोनस वगैरह जो है टाइम टू टाइम बेसिस पे देता है। तो गाइस फंडामेंटली जो है आईओसीएल में कोई भी कमी नहीं है। तो चलिए अब इसका
गाइस यहाँ पे अब आपको IOCL का चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करते हैं। तो सेटअप जो है चार्ट का भी गाइस काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक अच्छी खासी रैली जो है हमें स्टॉक में यहाँ पे बनती हुई दिख रही है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है अभी IOCL में पोजीशंस बना सकते हैं, लेकिन as a long term investor ही बनाइए, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर मत बनाइएगा, क्योंकि ये शेयर काफ़ी स्लोली जो है मोमेंटम करता है और अभी जिस हिसाब से चला तो एक काफ़ी लंबे कंसोलिडेशन फेज में स्टॉक जा सकता है और काफ़ी ज़्यादा एक रेंज बाउंड मोमेंटम हमें स्टॉक में देखने को मिल सकता है। इस स्टॉक में आपको ऐसा नहीं कि बीस बीस तीस तीस सॉरी बीस बीस परसेंट के सर्किट जो है अपर सर्किट देखने को मिलेंगे। ये शेयर ऐसे दो तीन तीन चार परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता है एक दिन में, बाकी धीरे धीरे चलता है। बाकी शेयर तो गाइस फंडामेंटली काफ़ी बढ़िया सेटअप भी यहाँ पे एक अपवर्ड ट्रेंड शो कर रहा है। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और आपके वहाँ पेशेंस है अपनी होल्डिंग्स होल्ड करने का, तभी जो आप IOCL में निवेश करेगा। बाकी स्टॉक में ऐसा कोई कमी नहीं है, चार्ट सेटअप में एक अपवर्ड ट्रेंड जो है चालू हो चुका है, फंडामेंटल्स भी बढ़िया है। तो गाइस ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।